नमस्कार, मैं हूं लुभावना शर्मा और आप देख रहे हैं aawazindianews का खास प्रोग्राम।
जर्मनी की पूर्व राजधानी रह चुके बॉन शहर में एक बेहद ही अजीबो-गरीब कायदा है। सर्दी के मौसम के बाद अगर आप बॉन शहर पहुंचेंगे तो देखेंगे कि बहुत से लोग सड़कों पर मेंढकों को बाकायदा सड़क पार करा रहे होंगे। बॉन में जैसे जैसे गर्मी बढ़ती है तो मेंढकों का यहाँ वहां घूमना शुरू हो जाता है। दरअसल गर्मी के मौसम की शुरुआत होने पर मेंढक अपने सर्दी के ठिकाने से निकलते तो हैं, लेकिन नए ठिकाने पर पहुंचने के दौरान सड़कों पर तेज चलती गाड़ियों के नीचे दबकर मर जाते हैं। ऐसे में जर्मनी की कई स्वयंसेवी संस्थाओं ने उन्हें बचाने का जिम्मा ले लिया है। मेंढकों को बचाने के लिए कई तरह के तरीकों को उपयोग में लाया जाता है। मेंढकों को सड़कों को पार कराने के लिए सड़कों के नीचे सुरंग बना दी जाती है, जहां से ये आराम से कभी भी इस पार से उस पार जा सकते हैं। इसके साथ ही मेंढकों को बचाने के लिए फेंसिंग भी बनाई गई है। एनजीओ और जर्मनी की सरकार ने मिलकर पूरे बॉन शहर में 800 फेंसिंग बनवाई है, जो मेंढकों की सड़कों पर चलती गाड़ियों से सुरक्षा करती है। एनजीओ के लोग रोजाना फेंस चेक करते हैं और बंद हुए मेंढकों को पास के जंगल में छोड़ आते हैं। विशेषज्ञों के मुताबिक मेंढकों की प्रजाति जहरीले और नुकसान पहुंचाने वाले कीड़े मकोड़ों को खाती है, इससे उन पर नियंत्रण रहता है। इसके साथ ही ये मच्छरों को भी खा जाते हैं। जर्मनी में केवल बॉन में ही नहीं बल्कि दूसरे शहरों में भी मेंढकों को बचाने पर जोर दिया जा रहा है। गाड़ी के नीचे दबने से मरने के अलावा तेज चलती गाड़ियों के एयरफ्लो से भी वह मर जाते हैं। अगर मेंढक 40 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से अधिक चल रही गाड़ियों के पास से गुजरते हैं तो उनके शरीर में अतिरिक्त रक्त का स्राव होता है और वह मारे जाते हैं। ऐसे में गाड़ियों की स्पीड कंट्रोल के लिए कई सड़कों का नाम मेंढकों के नाम पर ही रख दिया गया है।
फिलहाल के लिए इस प्रोग्राम में बस इतना ही। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए aawazindianews।